पाँच पाँच हज़ार वाले पंडित को बिठाते हो, पाँच पाँच हज़ार वाले मौलाना को बिठाते हो, अब मुर्गी लड़ाते हो, वहीं पर मुर्गा लड़ाते हो, हैं? उन जो स्थानीय प्रशासन है उन सब पर कार्रवाई होनी चाहिए कि जिसकी जितनी कैपेसिटी है उससे ज़्यादा टिकट उसने कैसे बेचे। रोटी खाते हो कि लेटरिन को च्यवनप्राश समझ के चाटते हो? जब लगता है कि फंस गए तो गलती चलिए चलिए चलिए। अरे सुने, सावरकर बुलबुल पर चढ़ के साठ रुपया महीना लिया, ऐसे ऐसे। इसरो जो है अंतरिक्ष में फेंकता है, आज मित्रों पूरा देश में फेंकता, पूरे वर्ल्ड में फेंकता है। ये कोई नई बात नहीं है। फिर आपने प्रधानमंत्री जी का बंगाल के चुनाव में चुनावी भाषण भी सुना होगा। शायद प्रधानमंत्री जी को अगर थोड़ी सी भी लोक लज्जा होती तो प्रधानमंत्री जी मोरबी में पहुंचते और वहां के मृतकों को श्रद्धांजलि देते। और ये जो हादसा, ये एक तरह से प्रायोजित हादसा समझिए, अंग्रेजों के समय का बना हुआ पुल नहीं टूट रहा था। आखिर कौन लोग इसका संचालन कर रहे? और जो इसका अभी रिपेयरिंग हुआ है उसके बाद प्रधानमंत्री जी ने ओपनिंग किया है। जैसे ही प्रधानमंत्री जी के कदम वहां पहुंचे और वह पुल का ध्वस्त हो जाना, ये कौन सा एक्ट है भाई? गॉड ऑफ एक्ट है। आप क्या कहेंगे प्रधानमंत्री जी, जो आप बंगाल चुनाव में ममता दीदी के चुनाव के समय आपने कहा, भाइयों बहनों, प्रकृति ने यह दिखाया है कि बंगाल के चुनाव के बाद बंगाल का भी यही हाल होगा। तो ये चीज भगवान ने भी दिखाया है कि गुजरात चुनाव के बाद मैं ऐसा शब्द नहीं कह सकता, मैं इतना महानीच वाला शब्द नहीं बोलता। जिन कारणों से भी हुई है उन कारणों की जांच ईमानदारी पूर्वक होना चाहिए। जो उस वायर पूल का जो केयर टेकर था उस पर मौत का केस दर्ज होना चाहिए। ये सरासरी उसकी लापरवाही है। दूसरी, वहाँ के स्थानीय जो नगर निगम हैं, जो वहाँ के डीएम हैं, उन जो स्थानीय प्रशासन है, उन सब पर कार्रवाई होनी चाहिए कि जिसकी जितनी कैपेसिटी है उससे ज़्यादा टिकट उसने कैसे बेचे। ये निश्चित तौर पर पूरा देश जानता है कि सत्ता पक्ष का करीबी ही टोल टैक्स, तमाम तरह पार्किंग या जो भी इस तरीके की काम में होती है उसमें सत्ता पक्ष के ही लोग होते हैं। सबसे बड़ा सवाल है, आज सरदार पटेल जी का और श्रीमती स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी का आज वो है, हम उनको भी भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और मोरबी के हादसे में जो मृतक हैं उनको भी भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। लेकिन एक सवाल बार-बार पूछा जाता है कि यह कमीशन खोरी कब तक चलती रहेगी, जिसके कारण ये बार-बार हादसे होते रहते हैं।
ये बात पूरा देश पूछता है भारत और ये संबंधित लोगों पर थूकता है भारत। कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार के आकंठ में डूबी भाजपा सरकार के निकम्मेपन के कारण इतना बड़ा दर्दनाक हादसा हुआ। इसकी जांच संयुक्त संसदीय समिति से होनी चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। आप पैसों से किसी की जिंदगी आंकते हो क्या? क्या उन बच्चों के पिता को वापस करोगे? क्या उन घर परिवारों में खुशियां वापस कर दोगे? आप वो वाली बात करते हैं, बेशर्मी की हद होती। आप पत्रकारों ने भी पता नहीं क्या बंगाल चुनाव का वो मोदी जी का स्पीच नहीं सुना था जो मोदी जी लगातार कह रहे थे? आप बताओ, दो दिन पहले दिवाली के दिन उसका उद्घाटन हुआ है। आखिर इतनी घटिया सामग्री कैसे यूज हुआ, इसकी जांच होनी चाहिए। आपने देखा होगा बारिश की चार बूंदों पर ही वहां का नेशनल हाईवे अंडरग्राउंड पार्किंग बन गया था। आपने देखा होगा नर्मदा में जो नहर परियोजना बनी थी पानी के टेस्टिंग में ही ध्वस्त हो गया। आपने देखा होगा बुंदेलखंड में क्या हुआ, आपने तमाम मध्य प्रदेश में देखा होगा कि वहाँ क्या हुआ। कर्नाटक में हो के आया, कर्नाटक की पूरी सरकार कमीशन खोर की सरकार, हर बात में कमीशन खाती है। ये भाजपा के जहाँ जहाँ सत्ता है, भाजपा के लोग इतने कमीशन ही ले लेते हैं ठेकेदारों से, संबंधित लोगों से, कि वो सही सलामत नहीं बन पाता है। इसका कोई हम नया उदाहरण नहीं दे रहे, आपके सामने है कि बुंदेलखंड की एक्सप्रेस हाईवे आपने देखी होगी, वहीं ताज एक्सप्रेस को भी देखा होगा, आपने देखा होगा तमाम वो चीज़ें बनती जो अंग्रेजों के समय बनती वो नहीं गिरता है। मोदी जी के सरकार में ही बनी हुई चीज़ें, भाजपा की सरकार में बनी हुई चीज़ें वो नहीं चल पाती है। इसका एकमात्र यह कारण है कि वो कमीशन खोरी। ममता दीदी का क्या गलती था भैया? अरे पत्रकार हो, रोटी खाते हो कि लैट्रिन को च्यवनप्राश समझ के चाटते हो, जो मोदी जी ने कहा था, हैं? क्या गलती थी? बंगाल के चुनाव में प्रधानमंत्री जी ने कहा था, उस समय आप नहीं पूछे कि ममता दीदी की क्या गलती है। कैसे गलती भैया? ममता दीदी जाके पैर से धक्का मार के पुल को गिरा दी थी। आप बताओ, आप समझिए, यही बात तो कहना चाह रहे हैं। मैंने तो ये कहा ही नहीं कि मोदी जी ने लात मार के गिरा दी या भैंस को जानबूझ के वंदे मातरम से ट्रेन से टकरवा दिया, मैंने तो कहा नहीं। यह जांच का विषय है। देश में यह चीज तय होना चाहिए। हर चीज का एक टाइम पीरियड होता है। जो चीज़ का निर्माण हुआ है, रिपेयरिंग हुआ है, उसकी भी वारंटी मिलती है। तो क्यों नहीं देश में जब कोई सड़क बनती है, कोई पुल बनता है, कोई भवन बनता है, तो उसकी भी गारंटी आपने बीएचयू में देखा होगा। प्रधानमंत्री जी के उद्घाटन के बाद बीएचयू के अस्पताल का छत गिर गया था। क्या उसकी गारंटी नहीं होनी चाहिए? क्या उसकी गारंटी नहीं होनी चाहिए? जो नर्मदा पर नहर परियोजना बना था, क्या उसकी कोई गारंटी नहीं होनी चाहिए? निश्चित तौर पर घटिया सामग्री और कमीशन खोरी के कारण इस तरीके के वारदात होते हैं। तो गुजरात में क्या हुआ, सारा कमीशन खोरी आ गया।
2016।
तो देखिए, सच जो है ये ध्वनि प्रतिध्वनि सुनाई देता है, समझिए। इन्होंने जो दूसरों को कहा आज मोदी जी के सामने में है, तो ये वहाँ के सांसद को बताना चाहिए, वहाँ की गुजरात की सरकार को बताना चाहिए, गुजरात के नगर निगम के अधिकारियों को जाना चाहिए। और जो टिकट काटने वाला जो कॉन्ट्रैक्टर है, कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से संबद्धता रखता है। इसने कहा गुजरात मॉडल, गुजरात मॉडल अहमदाबाद में दीवार बनी थी, जितना अमिताभ बच्चन का दीवार नहीं फेमस हुआ, वो गुजरात मॉडल है। गुजरात मॉडल वो है जो गुजरात का राजधानी अहमदाबाद कर्नावती कहलाता था, करोनावती हो गया। आपने गुजरात में देखा होगा जहरीली शराब से कई लोगों के आंखें की रोशनी चली गई, कई की किडनियां फेल हो गई, कई बच्चे यतीम हो गए, कई माँ बहनें विधवा हो गई। तो ये गुजरात मॉडल है। आपने गुजरात मॉडल देखा होगा, बलात्कारियों के सम्मान में फूल माला चढ़ाया जाता है। क्या ये गुजरात मॉडल है? नहीं। आप गुजरात को बदनाम करना बंद कीजिए। वो गुजरात गांधी और पटेल का गुजरात है, जिस गुजरात का शौर्य गाथा पूरा विश्व गाता है, उस गुजरात को जानबूझकर ये दोनों रंगा बिल्ला की जोड़ी बदनाम कर रहे हैं। अब आप भी अगर रबर स्टैंप हो जाओ तो कुछ भी बोल जाओ। अरे भैया, गुजरात में नमक होता है तो नमक खाता है, बिहार में पंजाब में गेहूं होता है तो गेहूं खाता है, जहां बंगाल में इस सब अदर स्टेट में आंध्रा में चावल होता है चावल खाता है, जहां कपास होगा वहां का कपड़ा पहनेगा, जहां चीनी होता है तो वहां का चीनी खाएगा। ये कोई नई बात थोड़ा ना है, ये बरगलाने वाली बात है, समझिए। ये सब ये सब चीज़ें नहीं होती है। सवाल होना चाहिए कि गुजरात में, जिस गुजरात में शराबबंदी है, उसमें बार बार दारू कैसे बिक रहा है और बार बार उसी मुद्रा पोर्ट पर ड्रग्स का रैकेट का पकड़ा जाना, गुजरात के कई इलाकों में पकड़ा जाना, इस बात पर चर्चा कीजिए ना। इस बात पर चर्चा कीजिए कि वहाँ के जो मंदिर थे, जिस मंदिर में 2000 के नोट जाली पकड़े गए, मशीन छापने की पकड़ी गई, उसकी बात कीजिए ना। उसी गुजरात में जहाँ कुछ दिन पहले कई जाली नोट पकड़े गए, ओरिजिनल नोट पकड़े गए, अवैध रूप से अवैध काला धन पकड़ा गया, उस पर नहीं चर्चा कह रहे।
तो उस पर चर्चा कीजिए ना, तो वो चर्चा करने की आपकी हैसियत नहीं है। आप उस पर डिबेट नहीं चलाओगे, आप उस पर लोगों से इंटरव्यू नहीं लोगे, तो क्या करोगे भाई? आपने गुजरात में लोगों से जाके पूछा, आप तो टीवी में बैठ के दिखा दे रहे हो, अपने ही ऑडियंस बैठ रहे हो, पाँच पाँच हज़ार वाले पंडित को बिठाते हो, पाँच पाँच हज़ार वाले मौलाना को बिठाते हो, आप मुर्गी लड़ाते हो, वहीं पर मुर्गा लड़ाते हो, हैं? हिंदू समाज के लगभग लोग लक्ष्मी और गणेश की पूजा करते हैं। लक्ष्मी सौभाग्य, लक्ष्मी जो है सौभाग्य का कारक है और गणेश को मंगल का कारक माना गया है। धन के मालिक जो हैं धन कुबेर हैं, और केजरीवाल जी को यह भी नहीं पता है कि धन का देवता कौन है। इसका मतलब ये लोग फर्जी हिंदू हैं। नोटों की बात कहते हैं, अगर नोट लगाने से ही अर्थव्यवस्था सुधर जाती है, लोग अगर अमीर हो जाते तो केजरीवाल जी को अपने माथे पर लगा लेना चाहिए। ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों ने देश का बेड़ा गर्क कर दिया। आप आइए विनोद राय पर से शुरू होता है ये सिलसिला। विनोद राय त्रिचूर से अपनी कैरियर की शुरुआत करने वाला महालेखाकार तक, परीक्षक तक था, रेलवे कायाकल्प समिति में चेयरमैन था, बैंक बोर्ड ब्यूरो चेयरमैन था, न जाने कितने समितियों में था। आज वो विनोद राय कहाँ है जो टी जी टू जी में फर्जी घोटाले की बात कहता था? आज फाइव फाइव जी का कीमत क्या लगा? आप आप आइए उस आंदोलन में अन्ना हजारे, कहाँ अन्ना हजारे मुजरा गा रहा है भैया? कभी आप लोगों ने रालेगांव सिद्धि गया? आप जाइए ना, पूछिए पूछिए कि कई संस्थाओं ने चंदा दिया था, रामलीला मैदान का किराया किसने दिया था, रामलीला मैदान में बैंड पूरा जो टेंट लगा था उसका कौन बेयर किया था। आप पूछिए रामलीला मैदान में जो खाने पीने की व्यवस्था थी, पानी की व्यवस्था थी, जो भीड़ इकट्ठा किए गए थे, किन किन देशों से पैसा आया था। परिवर्तन और स्वामी विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन, जिसके फाउंडर मेंबर अजीत डोभाल हैं और इसका मुख्यालय चाणक्यपुरी में है। ऐसी संस्थाओं की अगर ईमानदारी से जांच हुई तो ये विदेशी साजिश, अरे सुन तो लो, ये विदेशी साजिश बेनकाब होगी। मनमोहन सिंह जी की सरकार में भारत की अर्थव्यवस्था विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था थी। इन लोगों ने एक साजिश के तहत देश की अर्थव्यवस्था को ध्वस्त कर दिया। आज हम हंगर रिपोर्ट में नेपाल से पीछे हो गए। अरे सुनिए, हकलाओ मत, सुन लो पहले बात। कौन लोग थे भैया? जनरल बी के सिंह कहाँ हैं? कहाँ हैं? रामलीला मैदान के ये संदरनकारी जो धरना प्रदर्शन कर रहे थे, जन लोकपाल की बात कह रहे थे, महिलाओं की सुरक्षा की बात कह रहे थे, काला धन का इतना बड़ा चिट्ठा था कि नोटों की गड्डी लगता तो आसमान तक सीढ़ी लग जाता, गांव में हर गांव को दो दो सौ करोड़ मिलने वाला था, पंद्रह पंद्रह लाख मिलने वाला था। तो भैया कहाँ गए? बीस लाख ईवीएम जो गायब है चुनाव आयोग से, वो आपके घर पर है? अरे किसके घर पर है? हेरा फेरी कीजिएगा, लोगों को वोटर लिस्ट से नाम कटवा दीजिएगा विरोधियों के, हैं? पुलिस के द्वारा वोट नहीं डालने दीजिएगा, आप जबरदस्ती जीत जाइएगा तो कहिएगा चुनाव कैसे जीत रहे बिहार का। सुनिए सुनिए, अरे सुनिए, अरे आप जैसी पत्रकारों ने तो देश का भट्ठा बिठा दिया।
आप पूछो आसाम में क्या हुआ था?
सवाल पूछ लो तो पत्रकारों पे गोलीबार कर दो सीधे।
अरे सुनिए एक बात बताइए, ईवीएम मशीन जिसमें वोट डाला जाता है, जितना वोटर होगा उतना ही तो ईवीएम दबेगा। सत्तर वोटर रजिस्टर्ड थे, एक सौ इकहत्तर वोट कैसे डाला भैया आसाम में? और जो चुनाव ईवीएम मशीन जब चुनाव हो जाता है तो वो सरकारी गाड़ी में बैठता है कि भाजपा नेता के गाड़ी में बैठेगा? आप हमको बताइए। सरकारी में ना, तो भाजपा नेता के गाड़ी में कैसे बैठा हुआ था, आप बताइए। दूसरी बात, आप बिहार में आइए, चुनाव आयोग के वेबसाइट पर 119 लोगों को विजेता घोषित किया गया था, बाद में 110 लोगों को ही सर्टिफिकेट क्यों मिला? अच्छा, चुनाव आयोग के बधाई देने से पहले प्रधानमंत्री कैसे बधाई दे दिए, आप हमको बता दीजिए। चुनाव आयोग सर्वे सर्वा है कि प्रधानमंत्री सर्वे है, सर्वे सर्वा है, बताओ आप। अरे फिर आ, आ, अकलाओ मत, सुनो पहले जो कह रहे हैं बिहार में ही हुआ ना।
अगर अभी भी सर्वे आ रहे सवाल सुन
प्रधानमंत्री जी एक घंटा पहले चुनाव आयोग से पहले नवनिर्वाचित विधायकों को बधाई कैसे दिया, ये खबर कैसे लीक हुई?
पंकज सारे चैनल
अरे किससे सर्वे किया? अपने चाची या मामी से, फूफी से करके आ जाओगे घर में बैठकर तो कहोगे कोई हार रहा है कोई जीत रहा है। चलो हम भी चलते हैं गुजरात। गुजरात की जनता परेशान है, वो गुजरात की जनता स्तब्ध है कि अरे सुन दो, कोई नहीं चाह रहा।
मोदी जी को चाहती है।
आप जब जाओगे तो गुजरात के लोग छुटकारा चाहते हैं। वहाँ गुजरात में आप जैसे मीडिया के लोगों को एंट्री भी नहीं है, वहाँ इंटरव्यू ने भी नहीं लेने दिया जाता है। आप जाइए तो सही, पुलिस वाले लठ बजाएंगे आप पर।
अच्छा मत
सर्वे किससे कराते हैं आप? आप सर्वे का तरीका मालूम है? सर्वे का तरीका हमें मालूम है, हमें मत सिखाओ।
अच्छा।
हमें मुर्गा लड़ाने वाला बात मत समझाओ कि ये चो, चोंच में चोंच लड़ाते, अपने ही लोगों को खड़ा करा के ये सब काम मत करो। ये चुनाव तय करेगा। उद्योगपतियों की सरकार है, वहाँ ईवीएम की सरकार है, वहाँ ड्रग्स रैकेटों की सरकार है, स, स, वो जो शराब रैकेटों की सरकार है। ये जो पूंजीपति है, जो प्रशासन और चुनाव आयोग मिलकर लोगों को वोट नहीं डालने दे रहा है, जो 20 लाख ईवीएम गायब है, उसकी सरकार है। आम जनता की सरकार होती, क्या वो लोग भूल गए जो जहरीली शराब से जिनकी आंखें चली गई, जिनकी किडनियां खराब हो गई, जिनके सुहाग उजर गए, जिन जिन बच्चों ने यतीम हो गए, क्या वो लोग भूल गए? आप बताओ, भूल गए लोग कोरोना में वो माँ बहनें जो सड़कों पर बच्चों को जन्म दे रही थी, जो तेरह साल की बच्ची अपने बीमार पिता को साइकिल से घर लेकर गई।
लेकिन लेकिन मोदी मो,
आप ऐसी बात, आप मजाक बना रहे। सरदार पटेल स्वदेशी की बात कहते थे। हमारे गांव घर में आप सुना होगा कि जिंदा तो जिंदा, मरलो पर आपके कब्र पर जाकर ये करेगा। सरदार पटेल स्वदेशी की बात कहते थे, विदेशी निर्मित सामानों का बहिष्कार करते थे। मोदी जी ने क्या किया? छत्तीस सौ करोड़ रुपए की उनकी जो प्रतिमा लगाई, चाइना से लगाई। मरने के बाद भी सरदार पटेल को इज्जत नहीं दी, वो सिर्फ वोट का ही ये है। और चाइना की वरिष्ठ पत्रकार ने क्या कहा? तीन सौ बत्तीस करोड़ रुपए ही खर्च हुए, तो बाकी पैसे कहाँ गए भैया? आप बताओ।
और आप सरदार पटेल की इज्जत की बात कहते, सम्मान की बात कहते, तो जो डैम बना किसने बनाया? मोदी जी ने। मोदी जी का तो जन्मो नहीं था उस समय। जब मोदी जी गुल्ली डंडा नहीं खेलते थे तब वो डैम बन चुका था। बिहार में भी बोला था, तोहफा मिल गया बिहार के लोगों को। बंगाल में भी बोला था, डेली पैसेंजरी करते थे। आसाम में बोला था, मिल गया। अरे मिल गया उत्तर प्रदेश के लोगों को। हिंदू धर्म में सबसे बड़ा तोहफा पत्नी के लिए पति ही होता है, तो जसोदा बहन जी को तोहफा दे देते कम से कम, अब तो साथ ले लेते अंतिम क्षण में। ये तोहफा क्यों नहीं कबूल करवा रहे आप? आपको तोहफा दिलवाइए ना। है भाई, ऐसा नहीं है।
अवतार अवतार बताया भगवान को।
आप, आप लोग क्या राक्षस के अवतार हैं? अब भाजपा के तमाम नेता राक्षस हैं। इंसान ही भगवान है, नर ही भगवान, नर नारायण है। ये भगवान श्री कृष्ण ने कहा। आप किसी भी धर्म में आराध्य देव को देखिए, वो मनुष्य के रूप में पैदा लिए। और मनुष्य का लक्षण क्या है? जो दूसरों से नफरत नहीं करता हो, जो दूसरों से प्यार मोहब्बत करता हो, जो दूसरों पर क्रूरता नहीं करता हो, जो दूसरों को समानता से देखता हो, वही तो देवता है। नहीं तो राम और रावण को आपने भी देखा होगा।
मतलब मोदी जी ने इतने विकास किया।
सुना, सुना, सुनने रहे। अरे राम रावण को आपने सुना या नहीं सुना? रामायण देखी है तो राम और रावण की राशि एक है।
हाँ। हाँ।
रामचंद्र जी से ज्यादा प्रकांड विद्वान रावण था, लेकिन वो कुकर्मी था, इसलिए ना हम उसका पुतला जलाते हैं। कृष्ण, अरे सुन नहीं रहे, कृष्ण और कंस की राशि एक थी, लेकिन कंस अत्याचारी था, कुकर्मी था, इसलिए ना हम कंस की पूजा नहीं करते, कृष्ण की पूजा करते। तो जब अगर ये देवता हैं तो जो देश में रहने वाले लोग हैं तो उन लोगों को समान नज़र से क्यों नहीं देखते? क्यों कभी जाति की बात कहते, कभी धर्म की बात कहते? अब कल तक प्रधानमंत्री जी छठ तक पिछले बार कह रहे थे कि छठ तक गेहूं और चना देंगे, और चुनाव खत्म हुआ बंद कर दिए। जॉनी लीवर को फेल कर दिया इन्होंने, परेश रावल को फेल कर दिया। ये तो राजा बाबू को अपने नंदू मेरा बंडू, नंदू मेरा बंडू, रंगाबिल्ला दुन्नू नाचता रहता है, इमोशनल रहता है। इमोशनल होइए ना कि हंगर रिपोर्ट में भारत की स्थिति एक सौ सातवां पैदान पर पहुंच गया, लोगों के घर में चूल्हा नहीं जल रहा, गैस सिलेंडर के दाम आपने महंगे कर दिए, खाद्य तेल के दाम महंगे कर दिए, राशनों के दाम महंगे कर दिए, बच्चा अब दूध में पानी मिलाकर पी रहा है, दूध पर जीएसटी लगा दी, दही लोग नहीं खा पा रहे, दही पर जीएसटी लगा दी, आपने मृत्यु के बाद अंतिम संस्कार पर भी जीएसटी लगा दी। आप इमोशनल होइए ना, आपका तो घर ही नहीं है, परिवार ही नहीं है, बाल न बच्चा नींद भरे अच्छा है। आपके माथे पर साट दूं लक्ष्मी जी गणेश जी की मूर्ति, आपके सीने पर लगा दूं, आ-, आपको आपके घर चल जाएगा।
केजरीवाल जी ने कहा है।
आप जाकर समझाइए ना भाई उनको, खुजलीवाल जी को, हमको क्यों पूछ रहे? अगर लगाने से सबके ऐसे है, अरे सुन नहीं रहे, सबके घर में लक्ष्मी जी गणेश जी है, सबके घर में।
आपकी राय
और धन के जो मालिक हैं वो धन कुबेर हैं, उनको ये भी नहीं पता है कि धन के देवता कौन है। तो हिंदू है, वो तो वोट बैंक की राजनीति है। आपको पता है धन कौन है? धन कुबेर।
धन कुबेर की पूजा होगी तब ना धन आएगा। आपको खाना है दवा या खा लीजिएगा जौहर तो मर ना जाइएगा। वो तो जाके पूछे केजरीवाल से तो पता चलेगा कि उसको पता नहीं है, आपको भी पता नहीं है, बहस करने के लिए आ जाते हैं। babasahebambedkar देश को के निर्माता हैं, शिल्पकार हैं, लगाया तो कोई एतराज नहीं, लेकिन वो भगत सिंह की भी लगाना चाहिए। भगत सिंह ने क्रांतिकारी हैं, चंद्रशेखर आजाद की लगानी चाहिए, लगाना चाहिए अशफाकुल्ला खां की, लगाना चाहिए ठाकुर रोशन सिंह की, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल की, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की। तो इनसे पूछिए कि आरएसएस की तरह ये राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को क्यों इग्नोर कर रहे हैं? नहीं कर लो, मजमा लगा लो, अभी लोग तंबूरा लगा लो, तंबूरे नाच दिखाएगा तो नाच दिखा रहे हैं। अरे भैया, वीर सावरकर आप किसको कहते हैं? सावरकर का देश की आज़ादी में कोई योगदान है? जो मर्द थे वो जंग में गए। जंग कौन सा था? दो दो विश्व युद्ध के विजेता, वर्ल्ड के ज़्यादातर देशों पर उनका शासन था, और जो नामर्द थे वो संघ में गए, तथैया नाच रहे। एक बात, अरे सुनना, सुनना, सुनो, भाग जाए, चलिए चलिए, कहाँ जब लगता है कि फंस गए तब गलती, चलिए चलिए चलिए।
लेकिन पंकज जी
अरे सुने, किसी आरएसएस के लोगों को जेल जाते आपने देखा या सुना? अरे सुन तो लो, सावरकर कब गया, कब गया, कब चिट्ठी लिखा? खाओ अपने माँ बाप की कसम, खाओ भारत माँ की कसम, सावरकर ने माफी कितने बार मांगी, कितने बार चिट्ठी लिखी, जिस समय देश में बारह रुपए, अरे सुन लो, अरे बेशर्मो, सत्ता के दलालों, शर्म करो, महापुरुषों का अपमान करना बंद करो, महापुरुषों का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान। सावरकर बुलबुल पर चढ़ के साठ रुपया महीना लिया, ऐसे ऐसे हैं, क्या योगदान था भैया? नाई बाप कौन लगता था गोरे अंग्रेज, जीजा और फूफा, जिस समय बारह रुपया महीना शिक्षकों को मिलता था, साठ रुपया महीना पेंशन खाता था। किस बात का? श्यामा प्रसाद मुखर्जी उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन को कुचलने के लिए गार्ड की नौकरी ली थी। क्या आपको नहीं पता कि ये लोग गोरे अंग्रेजों के साथ देने वाले लोग थे, ये लोग अंग्रेजों को भगाने वाले लोग नहीं थे।
लगा रहे
देखिए, भाजपा का काम ही है, अनुवांशिक लक्षण नहीं जाता है। गाय भैंस बकरी रूखा सूखा घास खिलाइएगा तो अमृत जैसा दूध देगा, और वही अमृत जैसा दूध अगर सांप को पिला दीजिएगा तो सांप अमृत नहीं उगलेगा, जहरे उगलेगा। तो अरे सुन तो लो, अरे सुन तो लो, सुनने रहे।
कहना क्या चाह रहे हैं आप? शायरी में कह रहे हैं।
स्मृति ने का बयान सुना था आपने कि स्वामी विवेकानंद के यहाँ नहीं गए, गए थे, फर्जी था।
हाँ।
दूसरा बताता हूँ, प्रियंका जी की बेटी जो उनकी भांजी लगती है, क्या एक मामा अपनी भांजी के हाथ पर भी स्पर्श नहीं करे, प्यार न करे अपने भांजी से? अरे
बचपना बता रहे हैं बचपना कर रहे हैं राहुल जी पब्लिक के आगे।
कौन? अच्छा, प्यार में मतलब जसोदा बहन की तरह छोड़ दे तो जवानी है वो।
हम्म।
और बुढ़ापा है, परिपक्वता है। आप कहना यही चाह रहे हो कि घर परिवार सब छोड़ दीजिए मोदी जी की तरह। अरे कहाँ बचपना आप लोग सीख के आते, आप लोग भी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए, आरएसएस के गोबर को च्यवनप्राश समझ के अरे वायरल कौन कर रहा है?
वायरल हो रही है वायरल वायरल हो रही है।
वो दो दो रुपया जो वायरल करने में लगाता है, वही दो दो रुपया अगर देश में लगाता और जितने के विज्ञापन लगाते हैं मोदी जी, उतना देश में खर्च कर देते तो देश की अर्थव्यवस्था डूब जाती, महंगाई इतना होता। ये पूरा विदेश में जाके ढिढोरा अपना गुणगान करा रहे थे। इसरो जो है अंतरिक्ष में फेंकता है, आज मित्रों पूरा देश में फेंकता, पूरे वर्ल्ड में फेंकता है। तो बताइए ना, आप क्या चाहते हैं कि आपके भी घर परिवार के लोग आपको छोड़ दें? यही चाहते हैं आप?